तो गाइज़ आज हम आए हैं Foodies Garden cafe and restaurant पे, जो कि है मॉडल टाउन Karnal में। यहाँ का एम्बियंस, यहाँ का फूड, यहाँ की वाइब अलग ही लेवल की थी। यहाँ पे हमने ट्राई की 18 डिफरेंट फूड आइटम्स। वीडियो में बने रहिए, मज़ा आने वाला है। सबसे पहले हम यहाँ आए, यहाँ का आप एम्बियंस देख सकते हैं, क्या ग्रीनरी है, क्या मस्त फ्लावरिंग की हुई है, मज़ा आ गया यहाँ पे एंटर करते ही। सबसे पहले हमने यहाँ पे आके ऑर्डर किया थुपका सूप। थुपका सूप हमने ट्राई किया, इसके अंदर अच्छी क्वांटिटी में वेजिटेबल्स थी, नूडल्स थे और प्रॉपर चिल्ली और जो सॉरनेस थी मज़ेदार थी। उसके बाद धुएंधार प्लेटर हमने ऑर्डर किया, धुएंधार वेज प्लेटर। इसके अंदर जितना धुआं दिख रहा है उससे ज़्यादा ये टेस्टी था। सबसे पहले इन्होंने हमें सर्व किए नूडल्स और उसके साथ मंचूरियन और साथ में चीज़ चिल्ली। मुझे पर्सनली मंचूरियन के साथ नूडल्स अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने ये कॉम्बो ऑर्डर किया। आप फ्राइड राइस भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसके बाद मैंने ट्राई किया चीज़ चिल्ली। चीज़ चिल्ली पे बहुत ही लाइट कोटिंग थी और इसका टेस्ट अल्टीमेट था। ये इनकी खुद की बनाई हुई डिफरेंट टाइप की सैलड थी, ये भी मुझे टेस्टी लगी। और मंचूरियन बॉल्स आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट थी और डिलीशियस थी। इसके बाद मैंने ऑर्डर किया मशरूम डबल डेकर। इसकी आप प्रेजेंटेशन देख सकते हैं, कितना ही अमेजिंग लग रहा है देख के। इसको इन्होंने सर्व किया क्रीमी अनियन के साथ और ग्रीन चटनी के साथ। इसके अंदर इतनी ही लाजवाब स्टफिंग थी, चीज़ और पनीर की स्टफिंग थी इसके अंदर, जो कि इसका टेस्ट डबल कर रही थी। माइंड ब्लोइंग टेस्ट था यार इसका, मज़ा आ गया खाकर। ये डिश ज़रूर ट्राई करना यहाँ पे अगर जाओगे तो। उसके बाद हमने ऑर्डर किया पनीर हिल टॉप। ये भी एक यूनिक डिश लगी मुझे इनकी, बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर कर रखी थी, कोटिंग कर रखी थी पालक की और अंदर वेजीज और चीज़ की स्टफिंग थी। इसको इन्होंने सर्व किया ग्रीन चटनी के साथ और अनियन के साथ। इसको हमने ट्राई किया, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी था यार, मस्त स्टफिंग थी अंदर। तो गाइज़ इतने स्नैक्स खाने के बाद सोचा कुछ drinks ऑर्डर की जाए, तो हमने ऑर्डर किया कीवी कूलर शेक और इसके साथ में हमने ऑर्डर किया स्ट्रॉबेरी शेक। दोनों की प्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छे से की इन्होंने। और सबसे पहले हमने ट्राई किया इनका kiwi cooler shake. Kiwi cooler shake में अच्छा है कीवी का फ्लेवर था और साथ में बहुत ही रिफ्रेशिंग लगा, मज़ा आ गया इसको पीकर। इसके बाद हमने ट्राई किया स्ट्रॉबेरी शेक, जो कि बहुत ही स्मूथ था, क्रीमी था और टेस्टी था। फिर जी आ गया हमारा white sauce pasta with garlic bread. White sauce pasta की प्रेजेंटेशन और क्वांटिटी दोनों ही अच्छी थी, चीज़ी था, क्रीमी था और मुझे टेस्टी लगा। गार्लिक ब्रेड भी अल्टीमेट थी। उसके बाद इनका स्पेशल बर्गर है, ये बहुत ही लोडेड और अल्टीमेट बर्गर लगा, जो कि ये सर्व करते हैं फ्रेंच फ्राइज़ के साथ। फिर गाइज हमने मंगवाया फार्म हाउस पिज़्ज़ा, जो कि बहुत ही लोडेड था, थिन बेस और क्रिस्पी था और चीज़ आप देख सकते हैं कितना ही लोडेड है यार, उतना ही टेस्टी लगा मुझे ये इनका पिज़्ज़ा। मस्ट ट्राई है ये भी यहाँ पे जाके। उसके बाद जी फाइनली हमने मंगवा लिया maincourse.
maincourse के साथ इन्होंने दी फ्रेश ग्रीन सैलेड जो कि देख के ही बहुत टेम्पटिंग लग रही थी। सबसे पहले हमने डाला पनीर पसंदा, साथ में थी काजू करी और ओए होए होए होए, ये थे इनके छोले जो कि स्टफ्ड कुलचे के साथ हमने मंगवाए थे। यह है इनका स्टफ्ड कुलचा, आप स्टफिंग देख सकते हो अंदर की। सबसे पहले हमने स्टफ्ड कुलचा और इनके पंजाबी छोलों के साथ ट्राई किए, बहुत ही लाजवाब थे। फिर हमने ट्राई किया गार्लिक नान विद पनीर पसंदा। पनीर तो सॉफ्ट था ही था अंदर, इसकी जो ग्रेवी थी बहुत ही अल्टीमेट लगी। और ये थी हमारी काजू करी। काजू करी मैं नॉर्मली खाता नहीं, बट यहाँ आके मज़ा आ गया मुझे खाकर। और लास्ट में ये आ गई हमारी डिज़र्ट। डिज़र्ट में आप देख सकते हैं ice cream brownie sizzler. Wow, video में जितना डिलीशियस ये लग रहा है, रियल में उससे भी ज़्यादा डिलीशियस था। बहुत ही अमेजिंग प्रेजेंटेशन लगी मुझे इसकी। इसके बाद फाइनली हमने ऑर्डर की अपनी कैपेचिनो कॉफ़ी। ये लोग अपनी कॉफ़ी खुद ब्रू करते हैं और मेरे अकॉर्डिंग ये कॉफ़ी परफेक्ट थी। यहाँ का फूड और यहाँ की वाइब आप भी इंजॉय करना चाहते हैं तो आ सकते हैं Foodies Garden Model Town Karnal में।